हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhar S K Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे और हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। आज के इस व्लॉग में मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी कि मैं अपने बालों की केयर कैसे करती हूँ जिससे मेरे बाल काले, घने और लंबे हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैं अपने बालों को गर्मी के मौसम में वन वीक में दो बार वॉश करती हूँ और सर्दी के मौसम में वन वीक में एक बार ही वॉश करती हूँ। और बालों को वॉश करने से पहले ऑयल मसाज ज़रूर करती हूँ, क्योंकि ऑयल मसाज करने से हमारे जो बाल हैं वो काले, घने और लंबे होते हैं, बाल हेल्दी बनते हैं। और यहाँ पर मैं उसी ऑयल से मसाज कर रही हूँ जिसकी रेमेडी मैंने आप सबके साथ शेयर की हुई है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप वीडियो को देख सकते हैं, जिससे आपको पता चल सकेगा कि मैंने इस ऑयल को किस तरीके से तैयार किया है। और फ्रेंड्स, ये जो ऑयल है ये बहुत ही गुणकारी ऑयल है, बेजान बालों में भी ये जान डाल देता है। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं, बिल्कुल पतले हो गए हैं, दो मुए हो गए हैं, बालों में डैंड्रफ हो गया है, तो इस ऑयल की मसाज करने से ये सारी समस्याएँ जड़ से ख़त्म हो जाएँगी और आपके बाल भी काले, घने और लंबे हो जाएँगे। तो यहाँ पर मैं मसाज कर रही हूँ और मसाज करने का भी अपना एक तरीका होता है। तो आप देख लीजिए कि मैं किस तरीके से अपने बालों में मसाज कर रही हूँ। ये नहीं होता है कि हमें सिर्फ बालों की जड़ों में ही मसाज करनी होती है, हमें बालों की लंबाई का भी ध्यान रखना है। जितने लंबे हमारे बाल होते हैं पूरे बालों में हमें ऑयल लगाना होता है, जिससे बाल हमारे बिल्कुल तंदुरुस्त बन सकें। तो मैं अपने पूरे बालों में देख लीजिए इस तरीके से मसाज करती हूँ। और बालों में मसाज करने के बाद फिर मैं अपने बालों का जूड़ा बना लूँगी और फिर मैं जो मेरे बाकी के काम है, झाड़ू पोछा, वो सब मैं काम करूँगी, क्योंकि दो से तीन घंटे बाद ही बालों को वॉश करना चाहिए। तो मैं यह अपना सारा काम करके फिर आपसे मिलूँगी, क्योंकि फिर मैं आपको दिखाऊँगी कि बालों को धोना किस तरीके से चाहिए जिससे बाल कम से कम टूटे, क्योंकि अगर बालों को धोने का तरीका ठीक नहीं होता है तो धोते टाइम भी हमारे बहुत सारे बाल निकल जाते हैं, क्योंकि वो जड़ें हमारी वीक हो जाती हैं। तो सबसे पहले तो आप इस तरीके से अपने बालों में मसाज करना शुरू कीजिए जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। तो मैं गारंटी देती हूँ आपके बाल झड़ना बंद हो जाएँगे और आपके बाल बहुत ही अच्छे हो जाएँगे। तो मैं ये सब करके और फिर आपसे मिलती हूँ कि मैं किस शैम्पू से वॉश करती हूँ और कैसे करती हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं यहाँ पर अपने बालों को वॉश करूँगी और बालों को वॉश करने के लिए मैंने लिए हैं यहाँ पर लोरियल शैम्पू के दो पाउच और कंडीशनर का एक पाउच। अब मैंने यहाँ एक डिब्बे में पानी ले लिया है और एक शैम्पू का पाउच इसमें मैंने घोल दिया है। और फ्रेंड्स, एक साथ मैं दोनों शैम्पू के पाउच कभी भी पानी में नहीं घोलती हूँ। इससे क्या होता है कि शैम्पू की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, जिससे हमारे बालों में एकदम से बहुत ज़्यादा झाग बन जाती है, जो हमारे बालों को नुकसान ज़्यादा करती है और साफ़ कम करती है। तो इसलिए मैंने पहले एक शैम्पू का पाउच पानी में घोल लिया है। तो जब भी आपको अपने बालों को वॉश करना हो तो अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग जितना शैम्पू आप यूज़ करती हैं उसका आधा पहले यूज कीजिए उससे बालों को वॉश करने के बाद जितना भी शैम्पू आपके बालों में है उसे निकाल दीजिए, फिर जो बचा हुआ है उससे अपने बालों को वॉश कीजिए। इससे आपके बालों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा और आपके बाल डैमेज बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो यहाँ पर मैंने जो एक बार शैम्पू पानी में लिया है उससे मैं अपने बालों को वॉश कर रही हूँ। और बालों को वॉश करने का भी एक तरीका होता है, जैसे कि कई क्या होते हैं डायरेक्ट हाथों की हथेली पर शैम्पू लेते हैं और बालों को रगड़ना शुरू कर देते हैं। इससे हमारे बालों की जो जड़ें हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं। तो शैम्पू को पानी में इस तरह से घोल कर ही अपने बालों को धोना चाहिए और जो हमारी उंगली के पोरे होते हैं इससे हमें हेड की स्किन को रगड़ना चाहिए, जिससे कि हमारे बालों को कोई नुकसान ना पहुंचे और हमारे हेड की जो स्किन है वो बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाए। और जो बालों की हमारी लेंथ होती है उसे दोनों हाथों के बीच में लेकर हल्के हल्के हाथों से रब करना चाहिए, जिससे बालों पर जो धूल मिट्टी के कण जम जाते हैं वो भी अच्छे से साफ़ हो जाएं। तो एक बार के शैम्पू को मैंने इस तरह से करने के बाद पानी से निकाल दिया है और दूसरे शैम्पू के पाउच को मैंने पानी में फिर से घोल लिया है। अब मैं इससे अपने बालों को वॉश करूँगी। दोबारा से शैम्पू करने से बालों में जो थोड़ा बहुत मैल बच जाता है तो वो भी अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो इस तरह से बालों में शैम्पू करना चाहिए। तो बालों में शैम्पू करने के बाद फिर हमें कंडीशनर यूज करना होता है और कंडीशनर यूज करने का भी फ्रेंड्स एक तरीका होता है। अगर हम कंडीशनर को बालों की जड़ों में लगा लेते हैं तो बालों की जो जड़ें हैं वो बिल्कुल कमज़ोर हो जाती हैं और बाल हमारे झड़ने शुरू हो जाते हैं। तो शैम्पू करने के बाद जितना शैम्पू हमारे बालों में है अच्छे से पानी डाल डाल के उसे बिल्कुल निकाल देना चाहिए और फिर हमें बालों में कंडीशनर करना चाहिए। तो बालों को मैंने बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल वॉश कर लिया है, पानी डाल डाल के सारे शैम्पू को निकाल दिया है और अब मैंने कंडीशनर का पाउच लिया है और बालों में कंडीशनर लगाऊंगी। बालों में कंडीशनर लगाने के लिए क्या करना है, बालों की जो हमारी लेंथ होती है इसमें हमने कंडीशनर लगाना है, जड़ों में बिल्कुल भी नहीं लगाना है। यहाँ लगाने के बाद थोड़ा सा जो कंडीशनर बचा है वो हम बालों के ऊपर वाले हिस्से में लगाएंगे, जड़ों में बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे, क्योंकि जड़ों में लगाने से जड़ें कमज़ोर हो जाती हैं। तो इस तरीके से कंडीशनर करना है। कंडीशनर करने के बाद फिर दो मिनट तक बालों में इसे ऐसे ही छोड़ देना है, क्योंकि दो मिनट तक जो इसमें फ़ायदा जितना मिलना होता है कंडीशनर का वो तभी मिलता है जब हम कंडीशनर लगाने के बाद बालों में दो मिनट तक उसको रखते हैं। और फिर से बता रही हूँ, जड़ों में कंडीशनर कभी भी नहीं लगाना चाहिए। तो मैंने कंडीशनर लगा लिया है और दो मिनट के लिए अब मैं जूड़ा बना के इसको ऐसे ही छोड़ दूँगी और फिर दो मिनट के बाद मैं पानी डाल डाल के इस सारे कंडीशनर को भी अपने बालों से बिल्कुल अच्छे से निकाल दूंगी, क्योंकि कंडीशनर हमारे बालों में रहना नहीं चाहिए। पूरा पानी डाल डाल के मैं इसे बिल्कुल अच्छे से निकाल दूंगी और निकालने के बाद फिर जैसे कि बालों को खींचना नहीं है, जूड़ा बनाते टाइम भी ऊपर वाले हिस्से से बालों को पकड़ लेना है और पानी को बिल्कुल नीचे की तरफ निचोड़ देना है। और अब मैं बालों का जूड़ा बना लूँगी।
और फिर नहाने के बाद बालों को मतलब सुखाना किस तरीके चाहिए से वो भी मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि कई क्या होते हैं, मैंने देखा है कि बालों को किस तरीके से वो झड़कते हैं जिससे बाल वीक हो जाते हैं, बाल झड़ने शुरू हो जाते हैं। तो अभी मैं ऐसे ही जूड़ा बना लूँगी, जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा पानी टपकना है वो नहाते टाइम ही टपक जाएगा। और फिर मैं बालों को दिखाऊंगी कि बालों को किस तरीके से सुखाना चाहिए, किस तरीके से इसमें कंघी करनी चाहिए। तो मैं अभी नहा के फिर मिलती हूँ आपसे। तो फ्रेंड्स, अभी मैं यहाँ पर नहा कर आई हूँ और बालों से पानी अभी भी टपक रहा है, तो मैं क्या करूँगी, टावल से इन्हें अच्छे से पोंछ लूँगी। और टावल से बाल पोंछने का भी एक तरीका होता है। कईयों को मैंने देखा है कि बालों को सीधा नीचे करती हैं और टावल से उन्हें झिड़कना शुरू कर देती हैं। इस तरीके को कभी भी मत अपनाइएगा, क्योंकि इससे बालों की जो जड़ें हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं और बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं। तो पहले आप अपने बालों को इस तरह से खोल लीजिएगा और हल्के हल्के हाथों से टावल से इन्हें पोंछ लीजिएगा, जिससे बालों में जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो उसे टावल सोख लेगा और आपके बालों में पानी नहीं रहेगा। तो बालों को बिल्कुल हल्के हाथ से पोंछना है और बालों की जड़ों में भी जब आप टावल को इस तरह से लगाएं तो थोड़े हल्के हाथ से ही लगाएं, हार्ड हाथों से बालों को इस तरह से ना रगड़ें, नहीं तो आपकी जो जड़ें हैं वो कमज़ोर हो जाएंगी। और फिर क्या होता है कि गीले बालों में कंघी भी नहीं करनी चाहिए। गीले बालों में कंघी करने से भी बालों की जड़ें कमज़ोर होती हैं। तो अब मैंने टावल से बालों को अच्छे से पोंछ लिया है, लेकिन अभी एक टाइम ऐसा लगेगा कि जो है पानी नहीं टपक रहा है, लेकिन थोड़ी देर बाद पानी टपकना फिर से शुरू हो जाएगा। तो मैं एक सूती चुन्नी लूँगी और अपने बालों को उसमें अच्छे से लपेट लूँगी और 15 या 20 मिनट के लिए इसी तरह से लपेट कर छोड़ दूँगी। तो चुन्नी में जो एक्स्ट्रा पानी है वो उसमें सारा आ जाएगा। तो चुन्नी मेरी भले ही गिल्ली हो जाएगी, लेकिन बालों में पानी नहीं रहेगा। और 15 से 20 मिनट के बाद मैं कंघी करूँगी। तो आपको भी जब बाल वॉश करने हों तो इसी तरीके से बालों को पोंछ लीजिएगा और उन्हें लपेट कर छोड़ दीजिएगा। या आपके पास टाइम है तो आप जैसे लेट जाइए, पंखे के नीचे सुखा लीजिए, किसी तरह से भी कर लीजिए। लेकिन मुझे नीटिंग करनी है तो मैं इसी तरीके से इनको लपेट लूँगी और नीटिंग करने के लिए बैठ जाऊँगी। 15 से 20 मिनट के बाद फिर बालों में कंघी करूँगी। तो फ्रेंड्स 20 मिनट हो चुकी हैं और अब मैं अपने बालों में कंघी करूँगी। तो जो चुन्नी मैंने बालों में लपेटी हुई है इसे मैं खोल दूँगी और बाल बिल्कुल हल्के हल्के सूखे सूखे हो चुके हैं। और बालों में कंघी करने का भी एक तरीका होता है कि बालों में जैसे कंघी करते हैं और डायरेक्ट नीचे तक ऐसे कंघी को नहीं मारना चाहिए, क्योंकि जैसे बाल धोते हैं तो वो थोड़े से उलझ जाते हैं। तो हल्के हल्के हाथों से आप कंघी कीजिएगा और ऊपर ऊपर के हिस्से में जब कंघी हो जाती है और नीचे जो हमारी गांठें बन जाती हैं बालों में, तो वो ऐसा लगता है जैसे उलझ गए हैं। तो ऊपर वाले हिस्से को हाथ में ऐसे पकड़ लीजिएगा और फिर हल्के हल्के हाथ से नीचे तक कंघी को करके लेकर आइएगा, जिससे जो गांठें बन गई हैं बालों में वो सुलझ जाएंगी। और अगर हम जल्दबाजी में ऐसे कंघी मारेंगे तो जो गांठ बनी हुई है बालों में वो ऐसे की ऐसी ही टूट जाएगी और बालों को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। तो आप हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से अपने बालों में कंघी कीजिएगा। तो मैं अपने बालों में इस तरह से कंघी कर लेती हूँ।
और फिर बालों को सूखने के बाद मैं फिर से इसमें ऑयल करती हूँ, क्योंकि सूखने के बाद भी बालों में तेल लगाना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो हमारे बाल बिल्कुल सूखे सूखे से और रूखे रूखे से हो जाएंगे। तो मैं अभी बालों में कंघी करके और इन्हें सूखने के लिए छोड़ दूँगी। जब मेरे बाल बिल्कुल अच्छे से सूख जाएंगे तब मैं इनमें ऑयल लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स, मेरे बाल बिल्कुल अच्छे से सूख चुके हैं और अब मैं अपने बालों में लगाऊंगी केश किंग तेल। और तेल मैं बालों की जड़ों में भी लगाऊंगी और बालों की जो लेंथ है उस पर भी लगाऊंगी। और केश किंग तेल की सबसे अच्छी बात यह है कि ये बालों में चिपचिप बिल्कुल भी नहीं करता है। जब हम बालों में तेल लगाते हैं तब एक बार ऐसा लगता है कि जैसे बालों में बहुत ज़्यादा तेल लग गया है, लेकिन घंटे या दो घंटे के बाद ही आपके बाल बिल्कुल सूखे सूखे ऐसे हो जाएंगे जैसे कि आपने ऑयल लगाया ही नहीं है। बहुत अच्छा ये ऑयल है, तो मैं इसी को इस्तेमाल करती हूँ। और तेल लगाने के बाद फिर मैं अपने बालों में कंघी करूँगी और चोटी बना लूँगी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं अपने बालों की केयर करती हूँ। गर्मियों के मौसम में वन वीक में दो बार और सर्दियों के मौसम में वन वीक में एक बार। तो आप भी इस तरह से अपने बालों की केयर कर सकती हैं, अपने बाल लंबे काले घने बना सकती हैं। तो यही मेरे बालों का राज है, जो काफ़ी सारे सब्सक्राइबर और व्यूअर्स कमेंट के ज़रिए मेरे से पूछते रहते हैं कि आपके बालों का क्या राज है। तो इस तरीके से मैं अपने बालों की देखभाल करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज के व्लॉग में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।